जो एक्षन स्टिक्वेंस है वो भी बहुत ही अच्छा है सबसे जादा मुझे अच्छा लगा तो सैफ अली खान का लुक है ट्रेलर जो है इस फिल्म का बहुत अच्छा है मुझे सैफ अली खान का रोल बहुत अच्छा लगा इंप्रेसिव दिखाई दे रहे हैं, बहुत मज़िधा ट्रेलर है काजोल और अजे देवन की चोड़ी मुचे बहुत पसंदे ट्रेलर कैसा लगा आपको? ताना जी कर ओवर ओर ट्रेलर बहुत ही अच्छा है और उमीद करता हूँ कि फिल्म भी ऐसी होगी अगर बात करें डायलोग्स की तो डायलोग्स काफी अच्छे हैं, अगर आप अजे देवन को उनके रोल में देखोगे हैं, वो भी शांदार आप इने कर रहे हैं, साइफ अली कान, माइंड ब्लॉइंग, काजोल भी दिखी है काफी लंबे समय के बाद, तो काजोल भी अच् आप डांस सेक्वेंस की और सेट की बात करेंगे तो डांस सेक्वेंस बहुत ही अच्छा है, वालकि एक डांस सेक्वेंस जो टेलर में यूज किया गया, उसे देखकर मुझे लग रहा था कि कहीं आशुतोज गौबारिकर इसको फिल्मा तो नहीं रहें, दूसरी बात जो घूरा इसूह काल मोण वुegaा ना का अखर, के अि एक्सेट की बात कर दीजिसा हí तो फिल्म छुर्वी बाहु अच्छा है और फिल्म का वोग हो अगर पुर। हमें मेल के पुरह से दूकिया कर तो अस चुना होो एक है तो यह जैफ़ बाहुभली अच्छा है, मुझा माइंड ब्लूँ है, उम्मीद करता हूँ कि फिल्म भी इतनी ही अच्छी होगी, स्टोरी भी बहुत अच्छी है, और ऐसा अच्छा भी लग रहा है कि अब फिल्मकार जो है, यह ऐसे अंसंग किरों को सामने ला रहा है, इनके ओपर फिल्म बना रहे हैं मतलब इस बार अजय देवगर और सैफ अली खान को साथ में देखकर, मतलब काफी अलग लग लग रहा है इन दोरों को देखकर, जैसे फिल्म में अजय देवगर जो है, वो ताना जी मलुसरे के किरदार में है, और वहीं जो उनकी वाइफ के रोल में काजोल नजर आएंग तो ओवराल मुझे ये ट्रेलर काफी पसंद आया है, इसके लावा सैफ अली खान का जो सबसे जादा मुझे कोई अच्छा लगा है, तो वो सैफ अली खान का लुक है, सैफ अली खान के डायलोग्स जो है, वो मैं एक बताना चाहूंगी, जैसे एक डायलोग है, तेरी मिट जैसे रिपीट होती है, सेम तो सेम होती है, बट इसमें कुछ थोड़ा अलग हट की देखन के लिए मिला है, और ग्राफिक्स भी बहुत अच्छे हैं, और मुझे सैफ अली खान का रोल बहुत अच्छा लगा, ट्रेलर तो शांदार है, जो अजय देगन इस फिल्म से जो ह हम लोगों को आफिस में लोगों को पसंद आ रही है, बल्कि शोशल मीडिया पर भी जो है, लोगों को काफी पसंद आ रही है, अजय देगन ट्रेंड कर रहा है, अगर में देखू, तनहाजी ट्रेंड कर रहा है, सैफ अली खान जो है वो ट्रेंटर पर ट्रेंड कर रहे है और साइफ अलिखान की एक्टिंग की अभी जो ट्रेलर में एक्टिंग की है उन्हें उसकी भी काफी तारीफ हो रही है तो ओर आल कहा जाए तो ट्रेलर जो है इस फिल्म का बहुत अच्छा है लेकिन दो तीन चीजे में को देखनी थी इसमें खास्तोर से अजय देवगुन की मैं बहुत बड़ी फैन हो और मैं इस ट्रेलर में थोड़ा सा अजय देवगुन को और देखना चाहती थी क्योंकि मुझे लगता है कि अजय देवगुन अपनी आँखों से ही एक्टिंग करत इसके अलावा इस ट्रेलर को लेकि में और भी ज्यादा इसलिए एक्साइटेड हूँ क्योंकि इसमें काजोल अजय देवगुन के साथ दिखाए देंगी तो काजोल और इनकी केमिस्ट्री हमेशा सी मुझे बहुत पसंद है तो ये ट्रेलर मेरे लिए बहुत अच्छा लगी उनकी और जिस सरी किसे पूरे ट्रेलर में एक बैग्डाउंड म्यूजिक के साथ पूरा वार दिखाते हैं वो बहुत अच्छा था और मुझे काजोल का एक डाइलोग है वो बहुत पसंद आया जिसमें बोलती है कुट्टो की तरह मरने से अच्छा है कि शेर की तरह अच्छा मरजो के तैलर मुझे बहुत अच्छा लगा इसम्हें विष्काजोल और आज्येधैओधन की जोडी मुझे बहुत पसंदें बहुत बहुत न chainों के बा自 नों के एक साथ देखने को बहुत टूल रह हैं इसके साथ ये साफली खान का रोल ही मुझे बहुत पसंद अजय जी, here, at your center. सबसे पहले, what a trailer. Amazing trailer, sir. मतलब, I literally got goosebumps. Congratulations, this is Anketa from Republic. And आपका 100th project है, बहुत amazing trailer है. एक चीज जो मैं आपसे जाना जाती हूं, आपको, first of all, जो भूमी का आपने भार है, वो बहुत ही respectful भूमी का है, in the film. साथ ही, आपको बहुत ही dare devil stunts भी हम करते हैं, तो किस तरिके से उस चीज की प्रपरेशन की, और कितना special है, ये film आपके लिए? I think a film, apart from it being 100th film, वैसे ही इतनी special है, क्योंकि जैसे आपने का, कि जब आप कोई फिल्म करते हैं, जैसे ताना जी जैसे फिल्म करते हैं, जब ताना जी कि आप भूमिका निभाते हैं, जो कि एक इतने बड़े warrior hero रह चुके हैं, तो एक responsibility बहुत बड़े आती है, जैसे शरत कर रहा था कि शिवा जी राजे जब करते हैं, तो, you know, तो, it was very important के आप ऐसे characters को किसी गलत तरीके से पोर्ट्रेइना करें, तो, सबसे पहले तो रिस्पॉंसिबिलिटी हो जाती है, एक्शन करना, स्टंस करना, अब काफी मारे भी लगी है, रोयत को भी पता है, इस फक्ट मेरे पहर में भी बहुत तकलीफ है, लेकिन करना पड़ता है, तो उसके लिए महनत करके कर लेते हैं. अजय जाना है, तीस साल पहले आपने सपना देखा था, तो तीस साल रोक पाना और उस पर किस तरीके से आपने काम किया था, जो अपसाकार करने का सूचा है? जब हम सपने की बात करते हैं, क्योंके को कि यह आपना था करता है, अन्ग्रेजी फिल्में में देखते हैं हमारे पास उस किसम की टेखना की टेखनाईजी केयों नहीं और सपना यह ही था, किसी दिन हम, इस किसम की फिल्में बना सकेईं spirits, जो के हम आट पार बाहर की फिल्मों के सामने खड़े रह सके हों और बोलें कि देखिए हमारे पास बजट आप से आधे से भी कम है लेकिन फिर भी हम आपके लेबल तक पहुच सकते हैं या शायद तो सपना यही था क्योंके हमारे पास technicians हैं हमारे पास अगर इतने budget में अगर हम यह quality ला सकते हैं तो आप सूचिए कि हमारे technician कितने ज्यादा बहतर होंगे तो यह मुझे लगता है और यही सपना था कि उन सब को सामने लाके हम ऐसी quality दिखा सकें एक वक्त आएगा और जब हम सपने की बात करते हैं तब तब फिल्म में आपको पता है कि किस quality की भी बनती थी कोशिश तब भी लोग करते थे लेकिन हमारे पास वो technology भी नहीं थी तो अब वो आ गई है तो अब लोग मेहनत करने हैं अब हमारे पास अच्छे technicians हैं directors हैं तो यह जो आप देख रहे हैं यह आज साकार करने में उन सब का बहुत बढ़ा हमारे तो यह इस बारे में ओम ने सोचा और ओम ने बहुत महिनत की इस पर जब मुझे यह स्क्रिप्स सुना है मुझे स्क्रिप्स बहुत पसंद आया फिर उसके बाद हम बैठ गए इसको के इस लेवल तक कैसे लेके जा सके और लुकिली मेरे पास हमारे पास एक बहुत बड़ा सपोर्ट है जिनका काम आपको नजर आता है और आश्ट तक नजर आता है तो इन सबने मिलके यह यह चीजे पूरी कर भाए सब्सक्राविर्न इसक्राविर्ने करें लाइशनी एक बाद आता है तो इसके सब्सक्राविर्ने हम टे जढ एक है ऑठ बात मैनत किब आता सारे बुक्स बड़ें बहुत सारी पेंटिंग से इन्सिरेशन यह ए and we started on this journey in 2015 when we started writing this film. Mr. Prakash Kapadia, who's the... as I say that, you know, चीते की चाल बास की नजर और बाजीराओ की तलवाज लाइन लिखिया है, प्रकाश कापड़या के कलम पर कोई संदेह नही करते. Mr. Prakash Kapadia came on board, Prasad Suthar was here, and we started this doing ultra research on the smallest of the aspects of the film. हर ये दुनिया बनानी पड़ती है, ये वर्ल बनाना पड़ता है, 1670 किसी ने देखा नहीं है, तो 1670 में वर्ल कैसे था? वर्ल क्रियेट करने में हमने बहुत टाइम निकाला, and ऐसे करते करते करते, बहुत सारी बुक से रफेरेंसे लेके, बहुत सारी पेंटिंग से रेफेरेंस लेके, we came to a point where we could do what we could do. Just to answer your question, sir. करते वक्त हमने करियर में काफी महनत की है, live locations में जाकर, और back or beyond में shooting की है, हम लोग सुबह उटके में drive करता था, no traffic straight to film city, वहां पर दो बड़े set लगे थे, AJ Devgane films, air conditioner चलावा था, और सब blue screen, green screen, चारों तरफ. Oh no? I don't know. But, तो मुझे इतनी comfortable shoot थी, और हमारे जो डिरेक्टर थे, उन्होंने इतना focus किया मेरे उपर, और एक मुका दिया कि एक, दो, 10, 15 take, हम लोग करते थे वहां पर, 27, 28, हम लोग महनत करते थे, उसको improve करते थे, कभी-kभी 20 take, 25 take भी किये हैं, तो ऐसा मौका मिलना भी बहुत बड़ी बात है, और हमने उसको improve किया, और ऐसा नहीं कि 1st take, 2nd take अच्छे नहीं थे, लेकिन हम एक perfection के पीछे पड़े थे, हमने बहुत-बहुत, इतनी महनत मेंने… यह अपनी perfection के पीछे पड़े थे, लेकिन अल्तिमेटली फिर्स थे, या थे कि या थे किये लगे हुए। लेकिन बेसिकली देर्टर ने बहुत-बहुत मदद की मरी… For you to only do so many takes with so much energy… I had too much fun, I had too much fun. It was a very interesting character, he was a little crazy character, and it was beautiful fun, really, really. कि अ आपको की माई चकटे। युकरेपली देवतावते हैं